शुभम एक गरीब लड़का था। उसके माता पिता बचपन में ही गुजर गए थे। वो एक कंपनी में काम करता था। वहीं पर उसकी मुलाकात नेहा से हो जाती है। नेहा एक अमीर घर की लड़की थी। नेहा के माता पिता ने उसे बड़े प्यार से संभाला था। ऑफिस में काम करते हुए नेहा और शुभम में प्यार हो जाता है। फिर एक दिन, तुम्हारे साथ वक्त का पता ही नहीं चलता नेहा, पूरे दिन की थकान निकल जाती है तुम्हारे साथ। सही कहा तुमने शुभम, मुझे भी तुम्हारे साथ रहना बहुत अच्छा लगता है। काश ये पल यही रुक जाए। मेरे पास एक आइडिया है। वो क्या भला? सिंपल है, हम शादी कर लेते हैं, फिर हर दिन सुबह शाम तुम्हें ही देखते गुजरेगा। हाँ वो तो है, पर पता नहीं मेरे मम्मी पापा मानेंगे या नहीं। तुम बात करके देखो ना, तुम्हारे मम्मी पापा ने तो आज तक तुम्हारी कोई बात नहीं टाली। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ नेहा, मेरा तुम्हारे अलावा इस दुनिया में कोई नहीं है और तुम्हारे बगैर मैं नहीं रह सकता। प्लीज़ तुम अपने मम्मी पापा से हमारी शादी की बात करो ना। ठीक है बाबा, अगर तुम इतनी ही जिद कर रहे हो तो मैं आज ही उनसे बात करती हूँ शादी की। फिर वो दोनों अपने अपने घर निकल जाते हैं और रात को नेहा शुभम को फ़ोन करती है और उसे बोलती है, हाय शुभम, एक गुड न्यूज़ है। मैंने अपने मम्मी पापा से हमारी शादी की बात की है और उन्होंने तुम्हें मिलने बुलाया है। वो तुमसे अकेले में कुछ बात करना चाहते हैं, इसीलिए कल सुबह टाइम पर आ जाना। पापा ने कल सुबह दस बजे बुलाया है। और हाँ, लेट मत होना, पापा टाइम के बड़े पंक्चुअल है। ठीक है नेहा, मैं कल सुबह दस बजे टाइम पे तुम्हारे घर आ जाऊंगा। तुम अपना ख्याल रखना। Good night. फिर शुभम सो जाता है। अगले दिन दस बजे नेहा के घर पहुंच जाता है। वो नेहा के पापा से मिलता है और दोनों बात करने लग जाते हैं। नेहा हमारी इकलौती बेटी है, उसे हमने बड़े नाजों से पाला है। अपनी बेटी को फूल की तरह हमने अपने पलकों पे बिठाया है। अब तक उसे कोई चीज़ की कमी नहीं होने दी। तुम अपने बारे में कुछ बताओ। जी सर, मैं अकेला रहता हूँ। मेरी मम्मी पापा बचपन में ही गुजर गए और अब मैं एक कंपनी में काम करता हूँ। इसका मतलब तुम एक एम्प्लॉय हो। ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन मेरी बेटी की खुशी के लिए तुम क्या कर सकते हो? सर, मैं नेहा से बहुत प्यार करता हूँ और उसके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, यहाँ तक कि मैं अपनी जान भी दे सकता हूँ। अरे तुम्हें जान देने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन क्या तुम मेरी बेटी की खुशी के लिए घर जमाई बन सकते हो? क्या घर जमाई? देखो, तुम्हारे घर पर कोई नहीं होता तो घर का सारा काम तो मेरी बेटी को ही करना पड़ेगा ना। आज तक तो हमने नेहा को कोई काम भी नहीं लगाया। इससे बेहतर है कि तुम दोनों यहीं रह जाओ। यहाँ पर तो सारे काम के लिए नौकर है, नेहा को भी कोई परेशानी नहीं होगी, हमारी बेटी भी हमारे पास रहेगी। मैं तुम्हें दो दिन का वक्त देता हूँ, तुम सोच कर बताओ। अगर तुम घर जमाई बनने के लिए तैयार हो तो अभी तुम्हारी शादी नेहा से हो जाएगी, वरना मैं इसके लिए कोई अमीर लड़का ढूंढ लूँगा। फिर शुभम अपने घर आता है और उस बारे में सोचने लगता है। शुभम की ज़िंदगी में नेहा के अलावा और कोई नहीं था, इसीलिए वह घर जमाई बनने के लिए तैयार हो जाता है। फिर नेहा और शुभम की शादी हो जाती है और शादी के बाद शुभम घर जमाई बनकर रहता है, पर नेहा के माता पिता शुभम को एक नौकर की हैसियत से देखते हैं। फिर एक दिन नेहा के पापा उसके कमरे में आते हैं। अरे दामाद जी, उठ जाइए, उठे नहीं अभी तक? सुबह के नौ बज रहे हैं, इतनी देर तक कौन सोता है? अपने ससुर की आवाज़ सुनकर शुभम नींद से जाग जाता है और बोलता है, अरे नहीं नहीं पापा जी, वो दरअसल ऑफिस के काम की वजह से मैं रात में बड़ी देर से सोया, इसीलिए सुबह उठने में देर हो गई। हाँ हाँ ठीक है ठीक है, अब तो उठ गए हो ना। वैसे मुझे तुमसे एक काम था, मेरा ड्राइवर आज छुट्टी पर है, मुझे अर्जेंटली गांव से बाहर जाना है, तो तुम आज मेरे साथ ही रहना। लेकिन पापा जी, आज तो मेरा ऑफिस है, ऑफिस में बहुत इम्पोर्टेंट मीटिंग है, इसीलिए तो मैंने रात भर जाग कर काम किया था। अरे छोड़ो ये जॉब वॉब, वैसे भी तुम्हारी इतनी तनख्वाह में किसका घर चलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा क्या ही होगा, तुम्हारा एक दिन का पगार काट लेंगे वो लोग। मैं तुम्हें उससे दो गुना ज़्यादा पैसे दूंगा, तुम चलो मेरे साथ। मैं तो कहता हूँ कि तुम ये जॉब भी छोड़ दो और मेरे यहाँ पर ड्राइवर का काम करो। शुभम को अपनी ससुर जी की बातों का बहुत बुरा लगता है, लेकिन वो अपने ससुर जी को कुछ कह नहीं पाता और उनकी बात मान लेता है। फिर एक दिन शुभम अपने ऑफिस का काम करके घर आता है। अरे दामाद जी, आ गए आप? नेहा और मैं आपके बारे में ही बात कर रहे थे। देखो ना, आप हमारे घर में ही रहते हो, हमारे ही घर का खाना खाते हो और हमारी ही सारी चीज़ें इस्तेमाल करते हो। हमने आज तक आपके लिए कितना कुछ किया, लेकिन आपने हमारे लिए कुछ भी नहीं किया। लेकिन आप हमारे लिए एक चाय बना सकते हो, आपके हाथ की चाय पीकर हमें बहुत खुशी होगी। पर माँ जी, घर में इतने सारे नौकर हैं, आप उनसे क्यों नहीं कहते? मैं अभी अभी ऑफिस से आया हूँ, थका हुआ हूँ, मैं पहले थोड़ा फ्रेश हो जाता हूँ तो मुझे अच्छा लगेगा। अरे दामाद जी, आप तो मेरी बातों का बुरा मान गए। मैंने तो बस आपको मेरा बेटा समझकर बोला था, पर लगता है कि आपने मुझे माँ नहीं माना। अगर आप मुझे अपनी माँ मानते तो मुझे इस तरह से बात नहीं करते। शायद तुम्हारी सगी माँ होती तो तुम उसके लिए चाय बना देते। इतना बोलकर नेहा की माँ रोने लगती है। अपनी माँ को रोता देख नेहा को बहुत बुरा लगता है और वो शुभम पर गुस्सा होके बोलती है, मैंने और मेरी मम्मी पापा ने आज तक तुम पर कितने एहसान किए हैं शुभम। तुम्हें इस घर में रहने की जगह दी, एक बेटे जैसे सम्मान दिया, इस घर का खाना खाया, इस घर के दिए कपड़े पहने, तुम तो मेरी टुकड़ों पे ही पल रहे हो और इसके बदले में तुमने मेरी माँ से बदतमीजी की। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरी माँ से इस तरह बात करने की? जिस नेहा के लिए शुभम घर जमाई बना था, आज वही नेहा उसे घर जमाई बनने पर ताना दे रही थी। नेहा की बातें सुनकर शुभम को बहुत बुरा लगता है। वो कुछ नहीं बोल पाता, उसकी आंखें भर आती है। फिर वो चाय बनाने के लिए किचन में आता है। शुभम जैसे ही चाय बनाकर बाहर आता है, वो देखता है कि नेहा की माँ की कुछ सहेलियाँ उनके घर आई है। उनमें से एक सहेली शुभम को देखकर बोलती है, अरे मधु, तुम्हारे घर के नौकर तो बड़े ही सुंदर है, कहाँ से लाई इतना स्मार्ट नौकर तुम, हमें भी दिला दो। अरे ये कोई नौकर नहीं है, मेरा दामाद है, घर जमाई है ना, हमारे ही टुकड़ों पर पलता है। तुम्हें तो पता है ना कि आजकल के बच्चों के सामने हम क्या कर सकते हैं। मेरी बेटी को इस गरीब से प्यार हुआ तो बेटी के सामने हमें झुकना पड़ा। हमने इसके सामने शर्त रखी थी कि शादी करनी हो तो घर जमाई बनना पड़ेगा, और लड़के का लालच तो देखो, तुरंत मान गया, तभी तो घर जमाई बनकर बैठा है। अभी खाली बैठा था इसीलिए मैंने इसको चाय बनाने को बोला। अब सारी बातें शुभम के बर्दाश्त के बाहर हो गई थी।
बस बहुत हुआ, बहुत करवा ली मैंने अपनी बेइज्जती। मुझे आपके पैसों में कोई इंटरेस्ट नहीं है और ना ही यहाँ पे घर जमाई बनने का शौक़ है। मैं नेहा से प्यार करता था, इस बात का आपने और पापा जी ने गलत फ़ायदा उठाया और आज तो नेहा को भी मेरी प्यार की कदर नहीं रही। मेरे माँ बाप बचपन में ही गुजर गए, उसके बाद में मेरी ज़िंदगी में नेहा के अलावा कोई नहीं था। मैं उसे खोना नहीं चाहता था, इसीलिए मैं घर जमाई बनने के लिए तैयार हो गया। मैंने अपने माँ बाप का दर्जा आपको दिया और आपने क्या किया? मुझसे नौकरों से भी बदतर व्यवहार किया। क्या एक दामाद की यही इज्जत होती है? आपको लगता होगा कि मुझे घर जमाई बनाकर आपने मुझ पर एहसान किया है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। मुझे आपका एहसान नहीं चाहिए और अब तो मुझे आपकी बेटी भी नहीं चाहिए।
शुभम की बातें सुनकर नेहा को अपनी गलती का एहसास होता है। मुझे माफ़ कर दो शुभम, मुझे ये कभी एहसास नहीं हुआ कि तुम अंदर ही अंदर इतना घुट रहे हो। अगर तुम्हें यहाँ इतनी तकलीफ़ हो रही है तो हम तुम्हारे घर चलते हैं, लेकिन मैं तुम्हें छोड़कर नहीं रह सकती। मुझे माफ़ कर दो शुभम। फिर शुभम और नेहा शुभम के घर चले जाते हैं और वहीं पर अपनी प्यारी सी ज़िंदगी बिताते हैं।